नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। फरवरी महीने की एक्सपायरी शुरू हो रही है। मेरे वह दोस्त जो लॉन्ग पोजीशन लेके गए हैं अभी काफ़ी खुश होंगे एस जी एक्स nifty को देख के। और मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी यही चीज़ शेयर की थी कि मुझे दो तीन सौ पॉइंट की nifty में तेज़ी नज़र आ रही है। क्या ये तेज़ी होगी, नहीं होगी, क्या होगा, आज क्या हुआ, ये सारा एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में। अगर देखोगे तो समझ आएगा, स्किप करके देखोगे तो कुछ समझ नहीं आएगा, ये मैं पहले बता देता हूँ। और ये भी बता देता हूँ, मेरा डिस्क्लेमर भी है, वीडियो खाली लर्निंग पर्पस के लिए है, मेरी तरफ से कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की मदद ले लीजिएगा। आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं, मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। दोस्तों हुआ क्या आज और हमारा क्या व्यू था आप देख सकते हैं। एक बज के चौदह मिनट पे मैंने लिखा कि मुझे दो तीन सौ पॉइंट का जंप nifty में नजर आ रहा है। कल के लिए मैंने बोला था, आज के लिए भी पॉसिबिलिटी थी, कल के लिए भी, क्योंकि आज मैक्सिमम पोजीशंस एक्सपायर हो जानी थी। आगे डाटा में देखोगे कि मैक्सिमम जो पोजीशंस किस तरह से एक्सपायरी हुई है। और जिसने कल का वीडियो मेरा देखा होगा, मैं बड़े, मेरे कई दोस्त कहते भी हैं, इस बात पे फख्र करता हूं, हमने एनालिसिस पकड़ा, क्या हो सकता है। अगर आपने नहीं देखा तो आप जाके देखिए और आज के वीडियो से मैच कीजिए, आज की मार्केट मूव से मैच कीजिए, आपको समझ आ गया होगा जैसे जैसे जो जो मैंने बोला था banknifty को लेके स्पेशली, क्योंकि एक्सपायरी banknifty से ज्यादा खेली जाती है एज कंपेयर टू nifty. जैसे जैसे जो जो बोला था वही सब कुछ हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि ये सब डाटा में छुपा हुआ है, डाटा का कमाल है। आ, उसके बाद मेरे को किसी ने पूछा कि दो बज के छः मिनट पे चंदन ने कि आज क्या हो सकता है, मैंने कहा कि तीस हजार की कॉल पे नजर रखो, क्योंकि यही मेरा कल का व्यू भी था। उसके बाद मेरे और दोस्त ने पूछा, और मैं सभी का धन्यवाद करता हूं जिन्होंने मुझे जो है शुभकामनाएं दी। मोहक गोयल, नरेश वर्मा, नियो, उदित जैन, गोपाल कृष्ण उपाध्याय, इन सभी का साथ में एक के हैं परा, परानिता नाम पहले, तो मैं सभी का धन्यवाद करता हूं। दोस्तों इस महीने हमने चैनल में ज़्यादा ट्रेड नहीं दिए, जो मेरा प्राइवेट चैनल था, रीजन बीइंग that कि क्योंकि मैं पुट का खिलाड़ी हूं, मुझे पुट में विश्वास नजर आ रहा था। लेकिन मैंने पिछले महीने देखा और इस महीने भी मैंने एक चीज़ देखी कि मेरे दोस्त जो है पुट में कंफर्ट नहीं फील कर रहे थे, वो काल में ज़्यादा कमाई करना चाहते थे, तो काल मुझे नज़र नहीं आ रही थी, इसलिए मैं ज़्यादा ट्रेड नहीं दे पाया। अगले महीने के लिए जो इस महीने के मेरे मेंबर्स हैं उनका जो है कैरी फॉरवर्ड कर रहा हूं मैं फ्री में। और मेरे वह दोस्त जो नया जुड़ना चाहते हैं ग्रुप में फरवरी महीने के लिए, वो जुड़ सकते हैं।
टर्म्स एंड कंडीशन मैंने ग्रुप में डाल दी है, टेलीग्राम ग्रुप में आप देख सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं जो भी ज्वाइन करना चाहे। और आप चलते हैं सीधा नेट डाटा पे, देखते हैं कि मार्केट ने क्या कामकाज किया आज। अब आप देखिए रिटेलर पूरी तरह से बुलिश नजर बन, बुलिश बन गया है। अब इसके पास 3400 कंट्रैक्ट जो है, 3400 जो है इंडेक्स लॉन्ग हो गए हैं और D I S twenty nine thousand contract इनके पास शॉर्ट हैं। F I S twenty nine thousand four hundred ninety eight contract हैं। और प्रॉस आप देखिए मार्केट जो बार बार नीचे फेंकी जा रही थी banknifty को तीस हजार के लेवल से, तीस हजार एक सौ, एक सौ पचास के लेवल से, वो प्रॉस की कारस्तानी थी। मेरा, मेरे जिन दोस्तों ने मेरा वीडियो देखा होगा तीन दिन पहले का, मेरे लेवल देखे होंगे, लेवल वॉच किया होगा, मैंने हर चीज बोली थी, मार्केट ने वही चीज की। और प्रास की जो गेम थी वो हमने पकड़ ली थी जब ये बीस हजार के ऊपर जब इंडेक्स थे इनके पास और जब इन्होंने कॉल राइटिंग स्टार्ट की थी। और आज आप देखिए आ, मतलब इनकी आज जो कॉल है सिर्फ मात्र two forty two thousand nine hundred twenty two contract रह गए हैं जो इन्होंने राइट किए हैं। एफ आई ए इसके पास thirty three thousand five sixty nine contract हैं कॉल में, F D I A number में चेंज नहीं है। क्लाइंट नौ हज़ार कंट्रैक्ट अब इनके पास हैं। आप देखिए क्लाइंट ने कॉल मैक्सिमम कॉल में आज अपना लॉस किया है और अगर आप देखेंगे क्लोज लॉन्ग और क्लोज शॉर्ट आप खुद हैरान हो जाएंगे हुआ क्या। सुबह से क्लाइंट आगे कॉल में ऐसा घुसा, ऐसा घुसा, ऐसा घुसा और घुस ही गया। क्लाइंट को कॉल में मुनाफा नहीं हुआ। और पुट में भी जो उसने राइट की हुई थी आप खुद भी देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि उसको पुट में कितना लॉस हुआ होगा। लेकिन ये महामूर्ख आज भी एक लाख तेरह हजार चार सौ पांच कंट्रैक्ट जो है ये फिर से राइट करके गया है, बेच के गया है। D I S thirteen thousand six seventy two contract हैं, F I I ninety four thousand two hundred twenty nine contract हैं और प्रॉस के पास पांच हजार पांच सौ चार कंट्रैक्ट हैं। तीनों को जो पुट का माल है वो हमारे रिटेलर्स ने बेचा हुआ है। और इंडेक्स स्टॉक फ्यूचर में देखिए रिटेलर तकरीबन पाँच लाख चौतालीस हज़ार नौ सौ तिहत्तर, five lakh forty four thousand nine seventy three contract हैं। D I I seven lakh eighty three thousand nine fifty eight contract हैं। एफ आई आई के पास one lakh fifty three thousand one sixty eight contract है और प्रॉस के पास eighty five thousand eight hundred seventeen contract हैं। वहीं दोस्तों आपको एक बात और ध्यान में रखनी चाहिए, स्क्रीन पे देखिए काफी दिनों के बाद एफ आई आई की सेलिंग फिगर देखिए, तकरीबन साढ़े तीन हजार करोड़ के ऊपर की जो है उनकी सेलिंग आई है और जिसमें से आज फर्स्ट टाइम इतने महीनों के बाद डी I I buying करते हुए नजर आए सोलह सौ सत्रह, सोलह सौ करोड़ की, और बाकी की जो कैश की बाइंग है वो हमारे रिटेलर्स ने की है। मतलब रिटेलर्स फ्यूचर में भी बुलिश है, इंडेक्स में भी बुलिश है, कॉल में भी बुलिश है, पुट बेच रहा है, स्टॉक फ्यूचर में भी बुलिश है। मार्केट कहां जाएगी आप, आप खुद सोच सकते हैं। बजट है एक तारीख को। बजट से पहले दो छुट्टियां हैं, तो क्या मार्केट अब ऊपर जाएगी बजट में, नीचे जाएगी, क्या होगा, ये हम आने वाले दिनों में स्टडी करेंगे। आइए चलते हैं सीधा ऑप्शन चेन पे, देखने की कोशिश करते हैं कि कल मार्केट जो है रेंज क्या, क्या रह सकती है, कामकाज कैसे कर सकती है। मेरे वह दोस्त जो एनालिसिस सीखना चाहते हैं, मौका अभी भी आपके पास है, तीन दिन बाकी हैं। UPSTOX डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करो, UPSTOX में अकाउंट ओपन कर लो और फ्री में आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। मैं फरवरी में प्लान कर रहा हूं। लाइव मार्केट में हम ऑप्शन चेन पे कैसे नजर रखते हैं, डाटा को कैसे स्टडी करते हैं और कैसे प्रॉफिट कमा सकते हैं, ये मैं आपको सिखाने की कोशिश करूंगा एक सेशन में। आइए चलते हैं हम सीधा ऑप्शन चेन पे।
वहीं दोस्तों देखिए कि अभी एस जी एक्स nifty क्या इंडिकेट कर रही है, आप देख सकते हैं अभी का हाई चौदह हज़ार और थर्टीन नाइन एटी एट अभी चल रही है और यूएस मार्केट भी अभी जो है ये हरे में हो गई है। तो क्या आज का मूव खाली इंडियन मार्केट को देख के था? शायद अभी आप बोलेंगे हाँ, लेकिन डाटा तो कुछ और ही इंडिकेट कर रहा है। अब चलते हैं सीधा ऑप्शन चेन पे, देखते हैं कि मार्केट कल क्या कामकाज कर सकती है। क्लोजिंग हुई है थर्टीन एट हंड्रेड सेवनटीन पे, तो अभी 200 पॉइंट ऊपर जो है एस जी एक्स nifty दिखा रही है। अब हो क्या सकता है, तेरह, तकरीबन तेरह आठ सौ के ऊपर क्लोजिंग हुई है और तेरह आठ सौ की पुट पे ग्यारह हज़ार तीन सौ बयासी, eleven thousand three hundred eighty two contract हैं और कॉल पे seven thousand seven hundred sixteen contract है। वहीं चौदह हज़ार पे आप देखिए sixteen thousand nine hundred seventy seven contract है और ये सारी जो कॉल है इसमें से कुछ तो खरीदी होगी हमारे रिटेलर्स ने, क्योंकि कॉल उन्होंने आज बाय की है और पुट राइट की है। तो आप मान के चल सकते हैं कि ये जो पुट बेची हुई है, एक मिनट हम देख लेते हैं, हाँ चार तारीख का ही है। ये जो पुट बेची हुई है ये हमारे रिटेलर्स की कारस्तानी है, ये जितने भी कंट्रैक्ट हैं। और आज कोई nifty में ज़्यादा हलचल नहीं हुई, इसका मतलब banknifty में उन्होंने काम किया है। अभी तेरह आठ सौ ही अपने आप में क्या है, सपोर्ट है, और तेरह नौ सौ हल्की और चौदह हज़ार जो है ये फिलहाल रेजिस्टेंस का काम करना चाहिए, जहां सोलह हज़ार नौ सौ सतहत्तर sixteen thousand nine hundred seventy seven contract है।
कल की जो रेंज है मुझे मोटा माटी जो नज़र में आ रही है वो ये रेंज नज़र में आ रही है तेरह आठ सौ से चौदह हज़ार, या आप मान सकते हैं कि तेरह सात सौ जो आज का लो था, शायद ये भी अगर किसी वजह से नीचे आती है तो ये एक बार दोबारा टेस्ट हो सकती है। वैसे भी बजट है और कल नई सीरीज का पहला दिन है, तो अगर मार्केट तेज ओपन हुई तो तेज ही रहनी चाहिए अगर वर्ल्ड मार्केट ने पूरा सपोर्ट किया तो। चौदह हज़ार पे थोड़ी देर के लिए रुक सकती है, जहां पे 16,977 कंट्रैक्ट है। आपको डाटा पे नज़र रखनी होगी कि खुलते ही कॉल पे ओपन इंटरेस्ट बढ़ता है या पुट पे ओपन इंटरेस्ट बढ़ता है। जैसे डाटा इंडिकेट करेगा वैसे ही आप जो है ट्रेड लेना, आपको मुनाफा देखने को मिल सकता है। अब चलिए देखते हैं कि banknifty में क्या है। banknifty की क्लोजिंग हुई है 30,358 के लेवल पे, तो कल क्या हो सकता है 30,358। आप ये देखिए जो मैं बोल रहा था कि ये जो है ये सारी जो पुट है ये हमारा रिटेलर बेच के गया है, जितने ये कंट्रैक्ट हैं। इवन आगे भी उसने ही माल बेचा हुआ है। और कॉल जो है 30,300 पे ये क्लोजिंग हुई है। अब देखोगे डाटा भी banknifty में कोई ज़्यादा बना नहीं है। ये दो लेवल हैं 30,000 की कॉल में 7,680 कंट्रैक्ट है, जिसमें से ये कंट्रैक्ट आज ही जुड़े हैं। वहीं 3,500 पे भी ये है जिसमें से ये कंट्रैक्ट आज जुड़े हैं। और पुट साइड में आप देखोगे 30,500 पे कोई ख़ास वो नहीं है। इवन 30,000 पे आपको जो है सपोर्ट नज़र आ रही है, जिसमें से ये कंट्रैक्ट आज ही जुड़े हैं। ये हमारे रिटेलर ने बेचे हैं, ये भी रिटेलर की कारस्तानी हो सकती है। ये सारा माल जो है रिटेलर ने सप्लाई किया हुआ है। तो एक बार के लिए अगर banknifty ऊपर ओपन होती है, गैप अप ओपन होती है 30,500 के ऊपर, तो आपको नज़र रखनी होगी कि क्या ये कॉल पे 3500 पे अनवाइंडिंग होती है और पुट में फर्दर एडिशन होता है। अगर होता है तो banknifty आपको जो है आगे भी चलती हुई नज़र आ सकती है। तो अगली जो रेजिस्टेंस है उसको 14,340, ये जो कंट्रैक्ट हैं 31,000 यहाँ पे मिलती हुई नज़र आ सकती है। जो ब्रॉडर रेंज है वो मुझे अभी 30,000 से लेके 31,000 की लग रही है। लाइव मार्केट में आपको डाटा पे नज़र रखनी होगी कि डाटा कैसे फॉर्म होता है, वो तो अकॉर्डिंगली आप अपनी पोजीशन ले सकते हैं, आपको तभी मुनाफा देखने को मिलेगा। वैसे आज नई सीरीज है, अभी डाटा इतना फॉर्म नहीं हुआ, डाटा फॉर्म होने देंगे और फिर देखेंगे कि हमें कैसे ट्रेड लेना।
इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं खत्म करने की इजाजत चाहता हूं। मेरे वह दोस्त जो मेरे साथ किसी भी रूप में जुड़ जुड़ना चाहते हैं, UPSTOX, ANGEL BROKING, five PAISA, किसी भी ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट ओपन कर लो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक शेयर किया है, लिंक को क्लिक करना मत भूलना। और अगर अकाउंट ओपन हो जाए तो मेरे साथ अपनी अकाउंट ओपनिंग डिटेल भी शेयर कर लेना। इसी के साथ उम्मीद करता हूं कि आपकी फरवरी महीने की एक्सपायरी ताड़ फाड़ धमाकेदार शुरू होगी। नमस्कार, जय हिंद।